हेलो फ्रेंड्स आज वें आपको प्राइवेट आए ये 2009 की कोरियन मिस्ट्री थ्रिदर मुवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ जिस तरीके से शार्लोक होम्स में शार्लोक होम्स और डॉक्टर वाटसन इन दोनों के रिलेशन्शिप दिखाई गई है उसी तरह के से इस मुवी के क्यारेक्टर में भी इन्होंने डेवलप करनी कोशिश की है और अच्छे परसंटेज में ये सफल भी हो जाते है ये मुवी अलग-अलग टरंस से भरी हुई है तो चली इसे एक्स्प्रेंड करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि एक आतमी जंगल से चल रहा है उसके साथ एक डेट बोडि है इसे वो लेकर जा रहा होता है इसके बाद Jinho जो हमारा main character है ये हम देखते है Jinho एक private director होता है एक wife cheat कर रही थी तो Jinho ने उस husband को वो जहाँ cheat कर रही थी वहाँ पर लाकर छोड़ा था जब cheating करती हुए wife को उसने पकड़ लिया तो इसकी photo Jinho ने लिली ये photo जाकर Jinho अब newspaper वाले को देखर आता है newspaper वाले affairs के stories के लिए इसे पैसे देते है ये यही काम करता है Jinho का एक dream होता है कि वह अमेरिका जा सके इसलिए पैसे save करने के लिए ये सब वो काम करता है newspaper editor इसे पैसे देता है और पुछता है कि तुम क्यों बहाँ जाना चाते हो कि वहाँ में बहुत सारे पैसे कमाना चाता हो ये joke कर देता है कि वहाँ बहुत सारी wives cheat करती होंगी अब Jinho city में आता है इसे actual में directive work भी करना होता है इसलिए अपने pamphlet इस city में लगा देता है इसके बाद next scene में हमें दिखाया चाता है कि एक operation चल रहा है यहाँ पर एक बड़े doctor होते है जो जापनीज होते है इनके हाथ के नीचे हमारा और एक main character जिसका नाम जैंग होता है ये काम करता है इस operation में जैंग थोड़ा भी डरा नहीं था और सही से उसने doctor को help की थी तो जब यह operation खतम हो जाता है तो doctor जैंग से कहते है कि तुम्हें और भी practice करनी चाहिए जैंग generally animals पर practice करता है तो doctor उसे कहते है कि अब तुम्हें humans पर practice करनी चाहिए doctor ने अभी-भी operation किया है पर इसके बदले में उसे एक भेज दी गई है यह जो हमारी story का time period है यह 19th century का starting का period है इसी वज़े से यहां में दिखता है कि doctor को as a payment वो भेज दे देते है doctor इसमें frustrated होता है क्योंकि जापान में लोग ऐसा नहीं करते थे इसके बाद हमें एक crime scene दिखता है मास्टर के son का room था किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए मास्टर आकर यह देखता है और इसे बहुत ही सदमा लगता है मास्टर का बेटा ही गायब हो गया है तो बहुत ही चीड़ गया आता है वो जल्दी से जल्दी यंग को ढूणने के लिए बोलता है यंग भी कहता है यह अगर आपका बेटा नहीं होता तो मुझे जॉब कभी भी नहीं लगती यह मास्टर कहता है यह अगर तुमने सही से मेरे बेटे को ढूण दिया तो तुमारा नाम हम हिस्ट्री में अमर कर देंगे अब नेकसिन में यंग सस्पेक्ट्स की लिस्ट निकालता है वो अपने कलिक के साथ ये लिस्ट देखता है और उनके नाम से ही लॉजिक बनाने की कोशिश करता है एक के नाम में टाइगर होता है तो इस नहीं ये काम किया होगा इसलिए उसको ही वो सस्पेक्ट बना देते है मास्टर को बहुत ही बुरा लग रहा होता है अपने फ्रेंड से कहता है कि अभी अभी तो मेरा बेटा पढ़कर आया था उसका कोन एनिमी हो सकता है दिन वो पूरे एमपायर को रूल कर सकता है यहाँ पर हम देखते हैं कि जाएंग मुझूद है साफसपय का काम वो यहाँ करता है और काम करते करते ही वो मास्टर के सन की फोटो देखता है इसे शौक लगता है और वो बहुत ही डर जाता है रात में सडक से जब यह जा रहा होता है तो लोग बात करे होते हैं कि मास्टर के सन को अगर कुछ हो गया तो यह बहुत ही बुरा होगा जिसने किया होगा उसे बहुत ही तटपाया जाएगा मास्टर ने उसके सन को ढूंड कर जो देगा इसके लिए बहुत सारा इनाम रखा हुआ होता है सुबह हम देखते हैं कि जैंग जिन हो के पास आता है उसे आकर कहता है कि मुझे एक आदमी को ढूणना है जब ये पैसे अगरा डिसकस कर लेते है तब जैंग उसे कहता है कि वो एक मर्डरर है मर्डरर का नाम सुन कर जिन हो पीछे हट जाता है वो पुलिस के कामा में ज़्यादा इंटरफेर ने करना जाता उसके लाइफ को भी खत्रा हो सकता है तो इसके लिए वो केस लेने वाला नहीं जैंग कहता है कि प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो जैंग को उसने बाहर निकाल दिया होता है जैंग उसे पाच वोन देता है वो कहता है कि मेरी सिर्फ बात सुनने के लिए ये है जाएंग फिर जिन्हो को एक जगा पर लेकर आता है जाएंग उसे एक dead body दिखाता है ये master के बेटी ही dead body होती है जिन्हो जब ये देखता है तो डर जाता है जाएंग केता है कि अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा मैंने ये कभी देखा ही नहीं इसा आप मैं pretend करूँगा मुझे पता है कि मैं किसी को भी नहीं बताऊँगा पर ये case जिन्हो को नहीं लेना होता जाएंग जिन्हो को कहता है कि मुझे body मिली थी मैंने नहीं किया है और इस काम के लिए उसे 5001 देना चाता है जिन्हों को अमेरिका जाने के लिए जो टिकेट लगने वाला है इसकी price ही 5001 है 5001 सुनकर जिन्हों रूख जाता है जिन्हों कहता है कि तुम्हारे पास body है तुम जाकर डिरेक्ली देख कर आ सकते हो जाएंग कहता है कि मैंने इसके liver वेगरा सब कुछ निकाल लिया है हमने देखा था कि डॉक्टर ने जाएंग को कहा था कि real humans पर इसे practice करने चाहिए तो यही जाएंग कर रहा था और इसी वज़े से उसने liver वेगरा सब कुछ body से निकाल लिया था अपनी movie के फास में देखा है कि एक आत्मे जंगल से body लेकर जाएंग ही था गुमते फिर ते इसने एक body देखी और इस पर experiment करना चाहिए ऐसा उसे लगा इसलिए body यह घर पर लेकर आया अब जिन हो पैसो के लिए एक case लेने के लिए ready हो जाता है जैंग फिर उसे जहाँ पर body मिली थी वहाँ लेकर आता है यह जगा forest में होती है और body वहाँ पड़ी हुई थी जिन हो आसपास देखता है तो कार्ट के निशान उसे दिखते है जिन हो को लगता है कि अगर इस कार्ट को उसने पहचान लिया तो killer के पास हो पहुच जाएगा पर जैंग ने ही एक कार्ट लाया था जैंग को फिर से मज़ाग करकर पूछता है क्या तुम शोर हो कि तुमने नहीं किया इसके बाद हम देखते है कि दुनों मार्केट में आ जाते है जैंग जिन हो को कहता है क्या तुम्हें अजीब नहीं लगता कि forest के middle में जहां किसी को भी बॉड़ी मिल जाए यहां बॉड़ी रखी गई थी मर्डर ने कुछ भी effort नहीं लिये थे जिन हो कहता है कि इसके पीछे दो reason हो सकते है पहला यह बहुत idiot है और दूसरा कि वो चाहता था कि यह बॉड़ी किसी न किसी को तुमिल जाए जिन हो जैंग से कहता है कि मुझे लगता है कि मेरा पीछा कोई कर रहा है इस आदमी को spot करता है और इसके पीछे-पीछे भागने लग जाता है जिन हो एक जगा पर ठकरा जाता है और यह आदमी आगे चला जाता है जैंग को लगता है कि यही killer हो सकता है इसके बाद हम देखते है कि जिन हो एक लड़की के पास आता है इस लड़गी का नाम होता है सुन यह हमारे और एक मेन कैरेक्टर है यह एक फैक्टरी जीसी जगा पर काम करती है पर वहाँ वो बहुत सारे एक्सप्रिमेंट करती है एक्च्वल में इसे सैंटिस बनना आता है इसलिए हमेशा हो experiment करتे रहती है जिनों को उसने एक दुर्बीन दी थी पर अब वो तूट चुकी है जिनों उसके पास आता है जिनों केता है मेरे पास एक बहुत ही अच्छी case आई है अगर उसने स्वाल कर दी तो उसे अमेरिका जाने के लिए पैसे मिल जाएंगे सुन को भी ये सुनकर अच्छा लगता है कि तुम भी बहुत स्मार्ट हो अगर तुम भी अमेरिका गई तो वहाँ बहुत साही चीज़े तुम सिख सकती हो तो पूछती है क्या तुम मुझे पूछ रहे हो कि मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्हों केता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं बोल रहा सुन के दिये मैं सब एक्स्प्रिमेंट्स वगिरा करती हूँ ये करकर मैं औरेडी बहुत सारी रिस्क ले रही हूँ सुन टेलिस्कोप और इस तरह की अलग अलग चीज़े बना दिये 1900 का जो वक्त था इतना प्रोग्रिस्व नहीं था औरते ये सब कर सके एक्सिप्टेड नहीं था इसलिए सुन के दिये कि मैं करकर अल्डिडी रिस्क ले रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि जिन्हों मास्टर के घर में आ जाता है जहाँ पर मास्टर के सन को उठवाय गया था तो एज़ पुलिस ओफिसर वो ढोंग करकर वहाँ आ जाता है पुरे मर्डर सिन को देखता है यहाँ पर उसे ड्रग्स मिलते है यह सब चान्बिन कहा रहाता है तब एक पुलिस ओफिसर उसे ढूण लेता है इसके बाद उसे यंग के पास लेकर जाया जाता है यंग उसे मारता है और कहता है कि अब यह केस खतम हो चुका है इसने जो रियल किलर है उसे पकड़ लिया है यंग ने किसी को भी उठा लिया है और उसे वो confession लेने के लिए जबर्दस्ती कर रहा है जिन्हों कहता है कि अगर ये killer है तो उसने body कहा रखिये यंग ने सिर्फ suspect के नाम से उसे पकड़ लिया था ये logic जब जिन्हों सुनता है तो इस पर वो हसने लग जाता है जिन्हों को फिर छोट दिया जाता है वो directly जैंग के पास आता है जिन्हों ने murder scene से जो drugs लाए थे वो जैंग को दे देता है क्योंकि उसे पता नहीं है कि ये drugs है जैंग अब इसका study करने लग जाता है और उसे पता चल जाता है ये drugs है जहाँ पर ये drugs sale किये जाते है वहाँ फिर जिन्हों और जैंग पहुच जाते है यहाँ अंदर सब नशेड़ी पड़े हुए होते है यही से ही master के सन्ने drugs लियोंगे तो इसकी inquiry वो करने लग जाते है थोड़ी दिर में इस जगह का boss आ जाता है और वो जैंग को पहचान लेता है उसे पता है कि डॉक्टर के नीचे काम करता है और ये कभी भी drugs नहीं करता अब इगुंडा सब आर्मे को लेकर उसे मारने लग जाता है जैंग और जिन हो भी रेजिस्ट करते है और बहुत सारे लोगों को मारते है boss को पकड़ लेते है और उसे उल्डा लटका देते है उसे पुछते है कि तुमने लास्ट पार कब मास्टर के सन को देखा था पहले भोल नहीं रहा था पर उसे बहुत डराते है तो बोलने लग जाता है यह कहता है कि लास्ट टाइम मैंने जब उसे देखा था कि वो ड्रक्स लेने के लिए आया था उस दिन उसके घर के डारेक्शन में वो नहीं गया डौंगी निनम नाम की एक जगा थी यहाँ बर वो गया था जब जिन हो और जायंग यहाँ बहुत जाते है तो उन्हें पदा चल जाता है कि यहाँ पर एक सरकस थी यह सरकस अब जड़ा आगे चली कही है निक्सिन में हम देखते है कि रात में कमिशनर के घर पर एक आदमी आता है इस आदमी को कमिशनर जानते है तो अंदर आने देते है पर आदमी कमिशनर का खोन कर देता है फिर से जंगल में जहां जायंग को Master के sun की body मिली थी उसी जगा पर पुलीस को मिल जाती है अब Commissioner की dead body मिल चुकी है तो Master और भी चिट गए होते है Master यंग को धमकी देते है कि अगर उसने उसके sun को नहीं जल्दी से डोन कर दिया तो उसे वो फायर कर देंगे के बाद हम देखते हैं कि यंग एक आदमी के पास आयो हुआ है इसका नाम होता है इकवांग यंग इकवांग से पुछता है कि मैंने तुमें ही इन दोनों को इंट्रोडूस कर रहा था यानि कि कमिशनर और मास्टर का बेटा और अब ये दोनों डेड़ है इकवांग पर ये शक ले रहा होता है इकवांग केता है कि यो दोनों बड़े आदमी थे इनके बहुत सारे एनिमीज हो सकते हैं हमने मुवी में देखा है जिसको कमिशनर ने मारा था ये ही इकवां है अब पुलिस को कमिशनर की बॉड़ी मिल चुकी है तो उसकी ओटपसी करने के लिए डॉक्टर को बुलवया जाता है पर डॉक्टर जैंग को ही लेकर आता है जब जाएंगी ओटपसी कर रहा होता है तो कमिशनर के मुव में एक कपड़ा होता है जिसको छुपा कर अपने बॉक्ट में रख लेता है यहाँ इस ओटपसी में फिगर आउट करता है कि जिस नाइफ में दोना तरफ से धार होती है इसे नाइफ से मर्डर किया गया था यह रात में जाकर जिन्हों को यह सब बाते बता देता है जिन्हों भी investigation करी रहा था तो उसे नाइफ के बारे में पता चल कया था कमिशनर के मुव में जो कपड़ा था यह एक नया सुराप उन्हीं मिल चुका है तो इसके पीछे अब वो लग जाते है यह कपड़ा आया कहा से है यह पता नहीं कर पाते है सुन इंटेलिजन्ट है तो सुन के पास जिन हो यह कपड़ा लेकर आता है पर थोड़े एक्सप्रिमेंट करती है फिर उसे पता चलता है कि इस कपड़े पर फ्लावर बना हुआ था इसे फ्लावर के कपड़े सरकस में ही लोग पहनते है कमिशनर का बेटा मर्डर होने से पहले सरकस में ही गया था तो अब यह दो एविडन्स इने मिल चुकी है तो सरकस में कुछना कुछ तो गरबढ़ है इसे पर्शू करने के लिए वो निकल जाते है जाक कर वो सरकस देखने लग जाते है तो वहाँ इकवांग होता है इकवांग डबल एज नाइफ से एक शो दिखाता है जिसमें एक आदमे को बोर्ट से बानता है और उस पर यह चाकू चलाता है इकवांग केता है कि ओडियंस में से अगर कोई आ जाए तो सर्चूज में एक गेम खेलती होए डरेगा तो यह बहुत ही मज़ा आएगा जिन्हो जल्दी से उट जाता है और इसके लिए रेडी हो जाता है इकवांग थोड़ी दर तक आखों में पट्टी बान लेता है उसके बाद चाकू चलाने लग जाता है यह देखकर जिन्हो बहुत डरा हुआ होता है पर सक्सेस्पुल यह गेम कम्लिट हो जाता है जब जिन्हो ने इस गेम के लिए वालेंडेर किया था तो उसी वक्त उसने नाइफ वहां से चुरा ली थी यह नाइफ वो चेक करते और कन्फर्म हो जाता है कि इसी नाइफ से मर्डर हुआ था जिन्हो अभी भी कहे नहीं सकता कि इकवांग ने मर्डर किया है क्योंकि सरकस में इन नाइफ को कोई भी पा सकता है और किसी ने भी मर्डर किया हो सकता है इसके बाद हम सरकस देखते है इकवांग ने एक लटकियों को पकड़ कर लटकाय हुआ होता है यह लटकी यहां से भाग रही थी इसे वज़े से उसे कहता है कि मैंने तुम्हें बाय किया है तुम्हें साथ जो चाहे वो कर सकता हो इस लटकी की एक छोटी बहन भी थी उसे पकड़ कर ले आये है इस छोटी लटकी की भी उस स्कीन जराने वाला था पर बड़ी लटकी के थी है इसका पिरेड आया हुआ है यह सुन कर इसे खुशी होती है यह एस छोटी लटकी को छोड़ देता है इसके बाद हम देखते है कि न्यूस पेपर वालों की यहाँ जिन हो को पुलाया गया है सरकस में एक बड़ा इवेंट चल रहा है जहां गवर्नर, पुलिस ओफिसर यह सब आने वाले है यहाँ किसी को भी allowed नहीं है तो जिन हो को खेता है कि वहाँ जाकर चुक्के से तुम कुछ images लेकर आऊ यहाँ क्या चलता है यह किसी को भी पता नहीं है इन्हें हम कुछ expose कर सकते है यह news paper वाला कहता है कि यह काम dangerous हो सकता है जिन हो pretend करता है कि उसे भी ये dangerous लग रहा है पर actual में उसे भी जाना होता है क्योंकि अब वो case की investigation करने के लिए सरकेस के बारे में और भी कुछ चानना चाता है सरकस के यह आजाकर सरकस वालों से वो कहते है कि तो वे free की publicity मिल जाएगी इसलिए वो सरकस वाले भी इने फोटो लेने के लिए help कर दे थे जिन हो अलग एक टेन में घुसता है और वहाँ नाइपस खोजने लग जाता है यहाँ उसे killer कोन है इसका कुछ न कुछ तो evidence मिल सकता है पर इसे एक आदमी ढून लेता है और बहार निकाल देता है यह आज से जा रहाता है पर दोनों छोटे लड़किया इसे रोक लीती है गयती है कि प्लीज हमारा भी फोटो ले लो जिन हो पहले मना करता है पर यह बहुत ही sweetly उससे request करती है तो जिन हो भी मान जाता है तो सुन को सब कुछ मालूम है तो वो भी थोड़ी सी investigation करती है सुन पता करती है कि जो इकवां है यह अलग-अलग behave करता है एक बार वो कुछ करेगा तो दूसरे बार कुछ अलगी चीज़े करता है पुलिस पर याने कि यंग पर अप्रेशर बढ़ने लग चुका है तो एक आदमी को जो बहुत ही गरीब होता है confession करने के लिए मना लेता है यह एक fake body भी रखवा आते है यह आदमी सिर्फ पैसो के लिए admit करता है कि उस नहीं master के son को मारा है जब इस murder को देखने के लिए जिन हो और जैंग जाते है तो जैंग कहता है कि मैं तो इसे पहचानता हूँ यह वही आदमी था जिस पर operation हुआ था यह बहुत गरीब है इसी वज़े से इसने confession किया होगा यह वो जिन हो को बताता है जिन हो अब यंग के पास जाता है उससे कहता है कि मुझे मालूम है कि यह real killer नहीं है मैं सब जाक कर यह master को बता सकता हूँ यंग कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो यंग बोचता है कि तुम्हें क्या चाहिए जिन हो कहता है कि मुझे सिफ तीन दिन दो तीन दिन में सही murderer में ढून निकालोंगा तब तक इस आदमी को कुछ भी होना नहीं चाहिए अब रात में investigation करने के लिए जिन हो सरगस के आसपास घुम रहा होता है तब इकवांग उसे ढून लेता है इस पर वो चाक को लगाता है गहता है कि तुम यहां कर क्या रहे थे यह जिन हो को धमकी देता है कि अगर वो आसपास फिर से दिखा तो उसे मार डालेगा जिन हो कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम ही murderer हो इकवांग यह सुनकर surprise हो जाता है जैसे उसने कुछ किया ही नहीं है जैसा हो pretend करता है अब इन दोर में fight हो जाती है पर इकवांग का twin brother वहा जाता है यह दोनों मिलकर जिन हो को बान देते है इसके बाद यह सरकस का show करते है इकवांग का जुड़वा ब्रदर अब जिन हो से मिलने के लिए आता है जिन हो केता है कि तुमने ही murder किये है यह जुड़वा ब्रदर केता है कि तुम police नहीं हो हम दोनों को अकेला छोड़ दो जिन हो अभी भी बंदा हुआ है और उसे वक्त सरकस का show चल रहा होता है हमने जो दो लड़किया देखी थी वो सरकस में काम करती है और show करते वक्त उपर से चलांग लगा देती है यह बहुत ही इंजोड हो जाती है जैंग भी जिनों को ढूंटे ढूंटे यहां आही चुका होता है और जिनों को छुड़वा लेता है यह आसे जा रहे होते है पर लड़की इंजोर है तो जैंग इसे देखने लग जाता है इकवांग भी इस लड़की के पास आयो होता है उसे बहुत ही बुरा लगता है यह अपने ब्रदर पर घुसा हो जाता है उसे मारने लग जाता है उपने ब्रदर को कहता है कि तुम्हारी वज़े से ये सब हुआ है जिन्हों टेंड के अंदर होता है और ये दोनों ब्रदर बाहर जगड रहे होता है जिन्हों को आवाज आती है और वो बाहर आता है पर वहाँ उसे एक ब्रदर की डेड़ बॉड़ी मिलती है अपि डेट बोडी किस ब्रदर की है ये किसी को भी पता नहीं है यहाँ पर पुलिस को बुलो आ जाता है यंग इकवांग का फ्रेंडी है तो यंग कहता है कि किसे न किसे तरीके से मैं जल्दी से एक केस निपटा लूँगा कोई भी वरी करने को तुमें जरूरत नहीं है जिन हो के पास यंग आता है और कहता है कि क्या तुमें रियल किलर मिला है जिन हो यंग को कुछ भी नहीं बताता जिन हो को पता है कि जो ब्रदर जिंदा है यही किलर है पर वो बताने नहीं वाला जो छोटी लड़की उपर से गिरी थी इसको Jam help कर सकता है यह जल्दी से उसे ऊस्पिटर में लेकर आता है वो डॉक्टर को सरजरी करने के लिए बोलता है पर डॉक्टर मारने रहाता है Jam डॉक्टर पर बहुत ही जिर जाता है वो कहता है कि क्या तुम सिर्फ पैसु के लिए नहीं कर रहे है डॉक्टर भी जिर जाते है और वहाँ से चले जाते है जाएंग अब खुद ही ओपरेशन कर डालता है रात में जिन हो सुन से मिलने के लिए आता है जिन हो अब ज़रा परिशानी में है सुन यह पहचान जाती है सुन के दिये तुमें जो भी लगता है जो तुमें करना चाहिए यह तुम कर डालो वो कहती है कि जब तुम पुलिस में थे तुम जिस तरह से फियरलेस थे उसी तरीके से फिर से तुम यह काम करो यहाँ इनकी बातचीत से हमें पता चलता है कि एक दूसरे से पहले प्यार करते थे पर अब इनमें ब्रेकप हो चुका है इसके बाद हम देखते है जिन हो यंग के पास जाता है और इसके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है जिन हो फिर सरकस में पोशता है आसपास कही भी इकवांग नहीं होता पर उसका एक आदमी जो उसके पर वो ट्रस्ट करता है वो वह होता है जिन हो फिर उसे बहुत मारता है और इकवांग का पता निकालता है नियूस्पेवर वाले ने जिन्हों को कहा था कि कमिशनर बहुत सारे बड़े बड़े लोग ये सब इकवांग के पास जाते हैं ये क्यों जाते है इसका रिजन अब उसे पता चल जाता है इन सब लोगों का कलब था जिसमें कमिशनर, गवर्नर, मास्टर का बेटा ये सब शामिल थे इकवांग इन सब लोगों को लड़किया सप्लाई करता था ये सब मिलकर इन लड़कियों का शोशन कर दे थे सरकस में काम करने वाली लड़किया हमने देखी है कि वो भागनी कोशिश कर रही थी यही रिजन था कि वो भागना चाहती थी इकवांग के आदमी से जिन हो पता निकाल लेता है इकवांग अब कहा होगा वो इस बार गवर्नर के पास आया हुआ है एकवांग और उसका जो ब्रदर है इनमें से एक लड़किया सप्लाई करता था दूसरे ब्रदर को जब पता चल गया कि उसका ही ब्रदर लड़किया सप्लाई करता था ति वो बहुत ही चिड़ गया गुसे में आका रिवेंज लेने के लिए सब को मारने लग गया जब एक दूसरे को इन्होंने confront किया तो एक ब्रदर मर गया जो मर गया वो लड़किया सप्लाइक करने वाला था पर अभी भी जो मांडर कर रहा है वो जिन्दा है इस बार वो governor को मारने के लिए गया है जिन्हों ये सब यंग को बदा देता है और यंग अब उस जगा पर पह कर देता है अब इन दोर में बहुत fight होती है fight में ही एक दिवार से जिन्हों टकरा जाता है इस दिवार से उसे बहुत सारे drugs मिलते है यानि कि लड़कियों के साथ साथ ड्रग्स भी supply किये जाते थे यही drugs लेने के लिए master का बेटा सरकस में आया था last में जिन्हों गोली चला कर इकवां को मार डालता है केस अब सौल हो चुका है तो जिन्हों को इस केस के लिए पैसे मिल जाते है वो अमेरिका जाना चाहता था पर सुन को अमेरिका भेज देता है सुन एक scientist है और अमेरिका जाकर अच्छा अविश्कार कोरिया में ला सकती है इसलिए वह वहाँ उसे भेज देता है सुन उसे कहे रहे हुती है कि वो भी उसके साथ चल सकता है पर जिन्हों कहता है कि मैं अब उन दोनों लड़कियों का ख्याल रखने वाला हूं मुवे के लास में हम देखते है जिन्हों और जैंग के पास कुछ आदमी आते है इन दोनों को एक बड़े से लग जाता है कि यह आदमी और कोई नहीं था तो यह हमारे किंग ही थे जिन हो और जैंग दोनों बहुत ही खोश हो जाते है क्योंकि इन्हें बहुत सारे बैसे भी मिलने वाले अब यह दोनों एस टीम एके सौल करने के लिए लग जाते है यही मूवई एंड हो जाती है आपने आपका खेल रिखिया है